प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम छठी कक्षा के विज्ञान का बारहवां अध्याय विद्युत तथा परिपथ पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यह देखेंगे कि हम पहले से क्या जानते हैं। अंधेरे कमरे में रोशनी करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? अंधेरे कमरे में रोशनी के लिए हमें बल्ब की आवश्यकता होती है। गर्मी से राहत पाने के लिए आपको कौन से उपकरणों की आवश्यकता होती है? पंखा, कूलर इत्यादि हमें गर्मी से राहत देते हैं। आपके सामने दीवार घड़ी चल रही है। इसको चलाने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है? दीवार घड़ी को चलाने के लिए हमें सेल की आवश्यकता पड़ती है। आज हम क्या सीखेंगे? विद्युत सेल विद्युत सेल से जुड़ा हुआ बल्ब, विद्युत परिपथ, विद्युत स्विच, विद्युत चालक तथा विद्युत रोधक। सबसे पहले हम विद्युत सेल के बारे में जानेंगे। अंधेरे कमरे में देखने के लिए हमें टॉर्च की आवश्यकता पड़ती है। बच्चों, आपने कभी सोचा है कि टॉर्च के बल्ब को विद्युत कहाँ से मिलती है? टॉर्च के बल्ब को यह विद्युत विद्युत सेल से मिलती है। विद्युत सेल का उपयोग अलार्म घड़ी, कलाई घड़ी, रेडियो, कैमरा तथा अन्य युक्तियों में किया जाता है। बच्चों, आपने कभी दीवार घड़ी में डालने वाले सेल को देखा है? आपने देखा होगा कि इसके एक तरफ धातु की टोपी और दूसरी ओर धातु की गोलाकार डिस्क होती है। विद्युत सेल में धातु की टोपी धनात्मक अर्थात पॉजिटिव सिरा है और धातु के डिस्क ऋणात्मक अर्थात नेगेटिव सिरा है। विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थों से सेल विद्युत उत्पन्न करता है। जब विद्युत सेल में संचित रासायनिक पदार्थ इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, तब विद्युत सेल विद्युत पैदा करना बंद कर देता है। तब उस विद्युत सेल को एक नए विद्युत सेल से बदलना पड़ता है। विद्युत सेल से जुड़ा हुआ बल्ब। बच्चों, आओ विद्युत सेल का उपयोग करके एक बल्ब को दीप्तिमान करने का प्रयास करते हैं। इस क्रियाकलाप को करने के लिए हमें जो आवश्यक सामान चाहिए वह है विभिन्न रंगों के प्लास्टिक का आवरण चढ़े विद्युत तार के चार टुकड़े, जो विद्युत तार तांबे से बनी होती है। अब इन तार के टुकड़ों के दोनों सिरों से प्लास्टिक आवरण को हटा दीजिए। हमें विद्युत सेल की आवश्यकता है।
प्लास्टिक टेप और बल्ब चाहिए। आओ अब क्रिया करें। एक विद्युत सेल लो, उसके दोनों सिरों पर तांबे की तार प्लास्टिक टेप की सहायता से जोड़ें। इन तारों में से एक तार बल्ब की सतह से धातु के बेलनाकार आधार के हिस्से के साथ जोड़ो। विद्युत सेल के साथ जुड़ी दूसरी कॉपर की तार का सिरा बल्ब के आधार के साथ प्लास्टिक टेप की सहायता के साथ जोड़ो। अब बल्ब और विद्युत सेल को अलग-अलग छह भिन्न ढंगों से जोड़ो। अब उन व्यवस्थाओं को ध्यानपूर्वक देखो जिनमें बल्ब दीप्त होता है। आपने ध्यान दिया होगा कि बल्ब एक और छह व्यवस्था में दीप्त होता है। एक और छह केस में सेल के धनात्मक सिरे से लेकर बल्ब के ऋणात्मक सिरे तक निरंतर विद्युत प्रवाहित हो रही है, अर्थात परिपथ बंद है, जिसके कारण बल्ब दीप्त हो रहा है। दो और तीन केस में विद्युत प्रवाह टूट चुका है, क्योंकि परिपथ खुला है, जिसके कारण विद्युत धारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं पहुँचती और बल्ब दीप्त नहीं होता। चार और पाँच केस में सेल के एक सिरे से शुरू होकर निरंतर रास्ता है, यद्यपि यह इसी सिरे पर खत्म हो रहे हैं। इस स्थिति में कोई धारा प्रवाहित नहीं होती, जिसके कारण बल्ब दीप्त नहीं होता। विद्युत परिपथ क्या है? इस क्रियाकलाप में आपने विद्युत सेल के एक टर्मिनल को तार द्वारा बल्ब से होते हुए विद्युत सेल के दूसरे टर्मिनल से जोड़ा। इन व्यवस्थाओं में विद्युत सेल के दो टर्मिनल बल्ब के दो टर्मिनलों से जोड़े गए हैं। इस प्रकार की व्यवस्था विद्युत परिपथ का एक उदाहरण है। विद्युत परिपथ विद्युत सेल के दो टर्मिनलों के बीच विद्युत प्रवाह अर्थात विद्युत धारा के संपूर्ण पथ को दर्शाता है। बल्ब केवल तभी दीप्त होता है जब परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की दिशा विद्युत सेल के धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर होती है। जब बल्ब के टर्मिनलों को तार के द्वारा विद्युत सेल के टर्मिनलों से जोड़ा जाता है तो बल्ब के तंतु से होकर विद्युत धारा प्रवाहित होती है। यह बल्ब को दीप्तिमान करती है।
कभी-कभी विद्युत बल्ब विद्युत सेल से जुड़े होने पर भी दीप्त नहीं होता। ऐसा बल्ब के फ्यूज होने के कारण हो सकता है। फ्यूज बल्ब को ध्यानपूर्वक देखिए। विद्युत बल्ब कई कारणों से फ्यूज हो सकता है। इनमें से एक कारण है बल्ब के तंतु का खंडित होना। बल्ब का तंतु खंडित होने के कारण विद्युत सेल के टर्मिनलों के बीच विद्युत धारा का परिपथ टूट जाता है। इसलिए फ्यूज बल्ब के तंतु से विद्युत धारा प्रवाहित न होने के कारण यह दीप्तिमान नहीं होता है। बच्चों, अब आपको ज्ञात है कि विद्युत सेल का उपयोग कर बल्ब को दीप्तिमान कैसे किया जाता है। विद्युत स्विच किसे कहते हैं? बच्चों, आप सभी घरों में देखते हो कि जब स्विच ऑन करते हो, पंखे, लाइट्स चल जाती हैं और जब आप स्विच ऑफ करते हो तो यह सभी चीज़ें बंद हो जाती हैं। वास्तव में इन सभी चीज़ों के जगने या चलने का कारण विद्युत धारा का प्रवाहित होना है और विद्युत धारा को काबू में रखने के लिए हम स्विच का उपयोग करते हैं। जब स्विच ऑन की स्थिति में होता है तो उस समय परिपथ पूरा होने के कारण हमारे उपकरण चल पड़ते हैं और जब स्विच ऑफ की स्थिति में होता है तो उस समय परिपथ पूरा नहीं होता, जिसके कारण हमारे उपकरण नहीं चलते। इसका अर्थ हम यह देखें कि स्विच जो है वो परिपथ को कैसे काबू करके हमारे उपकरण चलाता या बंद करता है। स्विच का उपयोग देखने के लिए हम एक परिपथ बनाएंगे, जिसके लिए हमें कुछ सामग्री की आवश्यकता होगी। उपकरणों को जोड़ने के लिए जोड़क तार, बैटरी, उपकरण के स्थान पर हमने एक छोटा सा बल्ब लिया है जिसको हम उपयोग में लाएंगे। बच्चों, स्विच के स्थान पर हम बहुत सामान्य वस्तु सेफ्टी पिन का इस्तेमाल करेंगे और इन सभी चीज़ों को गत्ते पर जोड़ने के लिए सेलो टेप का इस्तेमाल करेंगे। तो बच्चों, यह सारी सामग्री जो आपने देखी, इसे आपस में जोड़क तारों की सहायता से जोड़ा जाता है और हमारे पास जो फाइनल प्रोडक्ट एक स्विच, एक सरल परिपथ बनकर आता है, वह कुछ इस प्रकार का होता है। देखो बच्चों, इसमें हमने सारी वही सामग्री इस्तेमाल की है। बैटरी, जोड़क तारों के कुछ टुकड़े, एक बल्ब जो एक होल्डर में लगा हुआ है और एक सेफ्टी पिन। इस सारी सामग्री को हमने गत्ते पर पेस्ट किया है ताकि प्रत्येक चीज़ अपने स्थान पर रहे और हम सारे मॉडल को अच्छी तरह से हैंडल कर सकें। तो बच्चों, यह है हमारा सरल परिपथ।
अब हम देखेंगे कि इसमें स्विच क्या काम करता है। स्विच की दो पोजीशंस भी हो सकती हैं, एक ऑन और एक ऑफ। जब स्विच ऑन होता है तो परिपथ पूरा हो जाता है और जब स्विच ऑफ होता है तो परिपथ टूट जाता है। यह स्विच के ऑन और ऑफ होने की स्थिति कैसे पता चलती है, आओ इस बारे में देखते हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया है कि हमारा जो सेफ्टी पिन है वह एक स्विच का काम करेगा। इस सेफ्टी पिन को मैं कुंजी के साथ जोड़ती हूँ, या आप इसके स्थान पर एक लोहे का पिन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके साथ हम तार को गत्ते पर जोड़कर रख सकते हैं। तो हम इस स्विच को पिन के ऊपर लगाते हैं। यहाँ पर बच्चों नोट करो कि स्विच को पिन के ऊपर लगाते ही बल्ब दीप्त हो गया। अब बच्चों, यह ऑन अथवा दीप्त क्यों हुआ है? जैसे हमें पता है कि बैटरी जो है वह हमें विद्युत की सप्लाई दे रही है। यह विद्युत के प्रवाह की दिशा क्या है, आओ इसके बारे में जानें। बैटरी के एक टर्मिनल से जुड़ी हुई तार से विद्युत का प्रवाह हो रहा है। यह प्रवाह स्विच के एक कोने तक पहुंचता है। इसको जब हम ऑन कर देते हैं, अर्थात दोनों को जोड़ देते हैं, तो स्विच से होता हुआ तार में विद्युत का प्रवाह होता है, जो कि बल्ब के टर्मिनल के साथ जुड़ी हुई है। बल्ब तक यह पहुंचती है और बल्ब के दूसरे टर्मिनल से जोड़क तार द्वारा वापस बैटरी में आ जाती है और बल्ब जो है वह जग जाता है। तो इसमें बच्चों आपने क्या देखा कि हमारा परिपथ कहीं से भी खुला नहीं है। पूरा परिपथ आपस में प्रत्येक पॉइंट पर जुड़ा हुआ है। इसको हम कहते हैं बंद परिपथ। बंद परिपथ और स्विच की पोजीशन ऑन। इसी प्रकार बच्चों आओ अब हम स्विच को ऑफ करते हैं। ऑफ का अर्थ हमने क्या करना है, इस परिपथ को हमने किसी एक जगह से खोल देना है। और हम यह जानते हैं कि हमारे घरों में जिससे हम उपकरण चलाते हैं एक स्विच है जो हमारे हाथ में होता है, जिसे हम ऑन करते हैं या ऑफ करते हैं। आओ देखें कि स्विच ऑफ करने पर क्या होता है। स्विच ऑफ करने के लिए मैं इस पिन को स्विच के ऊपर से सेफ्टी पिन के एक सिरे से अलग कर दूंगी। तो बच्चों, ऑन से अचानक ऑफ करने पर क्या हुआ?
हमारा बल्ब जो है वह बुझ गया। क्यों बुझ गया? यह इसलिए जगना बंद हो गया क्योंकि हमारा परिपथ पूरा नहीं है, बंद नहीं है। यह एक जगह से खुल गया है, वह इस जगह से खुल गया है। तो बच्चों, इस प्रकार हम स्विच को ऑन या ऑफ करके अपने उपकरणों को घर में चलाते हैं। विद्युत चालक तथा विद्युत रोधक। हमने अपने सभी क्रियाकलापों में परिपथ को पूरा करने के लिए धातु के तार उपयोग किए थे। मान लीजिए परिपथ बनाने के लिए धातु के तारों के स्थान पर हम सूती धागे का उपयोग करते हैं। क्या आप सोचते हैं कि इस अवस्था में भी बल्ब दीप्तिमान होगा? विद्युत धारा के प्रवाह के लिए परिपथ में किस प्रकार के पदार्थों का उपयोग किया जा सकता है? आइए इसका पता लगाते हैं। इसे हम एक क्रियाकलाप की सहायता से देखेंगे। यह एक सरल विद्युत परिपथ है। इसमें एक सेल, बल्ब, चाबी और जोड़क तारे हैं। चाबी को बंद करने पर परिपथ पूरा हो जाता है। विद्युत धारा परिपथ में से गुजरती है और बल्ब को दीप्त कर देती है। बच्चों, यदि जोड़क तारों को बीच में से काट दें तो आपको दो स्वतंत्र तारों के सिरे मिल जाएँगे। इन तारों के दोनों सिरों को एक दूसरे के समीप लाएँ ताकि ये एक दूसरे को स्पर्श करें। क्या बल्ब जग उठता है? अब आप इस व्यवस्था को पदार्थों के परीक्षण के लिए प्रयोग में ला सकते हैं कि ये विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं अथवा नहीं। जांच करने के लिए विभिन्न प्रकार के पदार्थों जैसे सिक्के, कॉर्क, रबड़, कांच, चाबियां, पिन, प्लास्टिक का स्केल, लकड़ी का गुटका, सिलाई मशीन की सुई, थर्मोकोल, कागज तथा पेंसिल की लीड आदि एकत्रित कीजिए। चालक परिक्षेत्र के तारों के स्वतंत्र सिरों को प्रत्येक नमूने से बारी-बारी से स्पर्श करें। ध्यान रखिए कि दोनों तार एक दूसरे को स्पर्श ना करें। क्या हर बार बल्ब जलता है? अब हम जोड़क तारों के बीच में एक लोहे का कील लगा देते हैं तो आप देख सकते हैं कि बल्ब दीप्त होने लग जाएगा, क्योंकि कील लगाने से परिपथ पूरा हो गया और परिपथ में से विद्युत धारा गुजरकर बल्ब को दीप्त कर देती है।
इसलिए बच्चों, वह पदार्थ जो विद्युत धारा का प्रवाह होने देते हैं, उन्हें विद्युत चालक कहा जाता है। जैसे कि लोहे का कील, एल्यूमीनियम की पत्ती, सिक्का, चांदी आदि। अगर हम इस परिपथ में लोहे की कील के स्थान पर एल्यूमीनियम की पत्ती लगाकर देखें तो फिर भी बल्ब जग जाएगा। लेकिन बच्चों, यदि परिपथ में कील के स्थान पर रबड़ या लकड़ी का टुकड़ा लगाएँ तो आप देख सकते हैं कि बल्ब नहीं जगेगा, क्योंकि रबड़ या लकड़ी में से विद्युत की धारा नहीं प्रवाहित होती, इसलिए परिपथ पूरा नहीं होता है और बल्ब नहीं जलता। इसलिए बच्चों, वह पदार्थ जिनमें से विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता, उन्हें विद्युत रोधक कहा जाता है, जैसे कि रबड़, लकड़ी, प्लास्टिक और कांच आदि। विद्युत चालक तथा विद्युत रोधक हमारे लिए समान रूप से महत्वपूर्ण हैं। स्विच, विद्युत प्लग, सॉकेट सुचालक पदार्थों से बनाए जाते हैं। दूसरी ओर विद्युत तारों, प्लगों के ऊपर के भाग, स्विच तथा विद्युत उपकरणों के अन्य भाग जिन्हें लोग स्पर्श कर सकते हैं, इनको बनाने के लिए रबड़ तथा प्लास्टिक का उपयोग होता है। आपका शरीर विद्युत का बहुत अच्छा चालक है, अतः विद्युत उपकरणों का उपयोग करते समय सावधानी बरतिए। दोहराई। विद्युत सेल विद्युत का एक स्रोत है। विद्युत सेल में दो टर्मिनल होते हैं, धन टर्मिनल और ऋण टर्मिनल। प्रकाश उत्पन्न करने वाली पतली तार को बल्ब का तंतु कहते हैं। स्विच एक सरल युक्ति है जो विद्युत धारा के प्रवाह को रोकने या प्रारंभ करने के लिए परिपथ को तोड़ता अथवा पूरा करता है। जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है, वे विद्युत चालक कहलाते हैं। जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती, वे विद्युत रोधक कहलाते हैं। विद्युत धारा धातुओं में से गुजर सकती है। विद्युत धारा की दिशा विद्युत सेल के धन टर्मिनल से ऋण टर्मिनल की ओर होती है। कांच, रबड़, लकड़ी, प्लास्टिक विद्युत रोधक की उदाहरणें हैं। लोहा, चाबी, कॉपर की तार, चांदी आदि विद्युत चालक की उदाहरणें हैं। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और मुझे उम्मीद है कि आप सबको इनके जवाब आते ही होंगे। मेरा पहला प्रश्न, विद्युत धारा लकड़ी में से गुजर सकती है, सही अथवा गलत? यह कथन गलत है।
मेरा अगला प्रश्न, जिन पदार्थों में से विद्युत धारा गुजर जाती है उन्हें विद्युत डैश कहा जाता है। आपके विकल्प हैं चालक अथवा रोधक। इसका सही उत्तर है चालक। डैश एक सरल यंत्र है जो विद्युत धारा के प्रवाह को रोकने या प्रारंभ करने के लिए परिपथ को पूरा या तोड़ देता है। तो इसका सही उत्तर है स्विच। क्या इस चित्र में बल्ब दीप्तिमान होगा या नहीं? तो देखकर बताइए आप लोग। इस चित्र में बल्ब दीप्तिमान नहीं होगा। इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सबको यह समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।